प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के इस स्टूडियो में मैं डॉक्टर नीलेश कुमार आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। आज हम पाठ 22 वृत्ति परिचय के अंतर्गत वृत्तियों के संदर्भ में अध्ययन करेंगे। वृत्ति कहते किसे हैं, वृत्ति का लक्षण क्या है, पूर्ववर्ती और परवर्ती आचार्य ने वृत्ति के संदर्भ में क्या विचार दिए हैं, कौन किस वृत्ति को मानता है, अभिधा, लक्षणा, व्यंजना और तात्पर्य वृत्तियों में से कौन आचार्य किस वृत्ति को मानते हैं, इन विषयों पर पूर्व में चर्चा हो चुकी है। प्रस्तुत अध्याय में अब हम व्यंजना वृत्ति के संदर्भ में बात करेंगे। शाब्दी व्यंजना, जिसको अभिधा व्यंजना वृत्ति किसे कहते हैं, व्यंजना किसे कहते हैं, तो काव्यशास्त्र में वृत्तियों में व्यंजना वृत्ति का महत्वपूर्ण स्थान है। व्यंजना शब्द वि उपसर्ग पूर्वक अंज धातु में ऋच प्रत्यय और टाप प्रत्यय लग करके व्यंजना शब्द की निष्पत्ति होती है। अर्थात यह व्यंजना शब्द वि और अंज धातु से टाप प्रत्यय करके व्यंजना शब्द बनता है। अंज धातु जो है वह प्रकाश का द्योतक होता है। अंज धातु प्रकाश का द्योतक एवं वि उपसर्ग विशेष अर्थ का द्योतक होता है। अर्थात जिस व्यापार से विशेष अर्थात रमणीय अर्थ का बोधन होता है, व्यंगार्थ का, व्यंग्यार्थ का बोधन होता है, व्यंग्य अर्थ का बोध होता है, उसे व्यंजना व्यापार कहते हैं। व्यंजना व्यापार जैसे मुख्य अर्थ की बोधिका, मुख्य अर्थ का बोध कराने वाला अभिधा होता है, लक्ष्य अर्थ का बोधक लक्षणा कहलाता है, उसी प्रकार व्यंग्य अर्थ की बोधिका कराने वाली जो शक्ति होती है वह व्यंजना शक्ति होती है। कहते हैं जैसे अंगनासु अवयवाद्यतिरिक्तत्वेन किंचित अन्यद्देवलावण्यम सहृदय अनया अमृतसमं तिष्ठति तथैव वाणीषु वाच्यार्थात् कश्चिद भिन्नः एव व्यंग्यार्थो भवति। तथा ही उच्यते ध्वन्यालोके प्रथमोद्योते आनंदवर्धनाचार्येण। आनंदवर्धनाचार्य ने, आनंदवर्धन ने अपने ग्रंथ ध्वन्यालोक के प्रथम उद्योत में व्यंजना का वर्णन करते हुए कहा है कि जैसे किसी सुंदर अंगना, सुंदर स्त्री के संपूर्ण शरीर में किसी एक अंग से सौंदर्य का बोध नहीं होता है, अपितु उसके संपूर्ण शरीर, संपूर्ण स्वरूप को देखकर जो एक अन्य ही प्रकार की, अलग ही प्रकार की जो सुंदरता दिखलाई पड़ती है, वह वाणियों, कवियों के दृष्टि से वह वो इसी प्रकार वह अनिर्वचनीय होता है। जैसे वाच्य अर्थ, मुख्य अर्थ से भिन्न व्यंग्य अर्थ होता है, उसी प्रकार से वह अंगना के अंगों से उत्पन्न जो सौंदर्य होता है, वह भी उसी प्रकार का अभिन्न, अतुलित सौंदर्य वाला होता है। उसी के लिए आचार्य मम्मट ने कहा है, प्रतीयमानम पुनरन्य देव वस्तुस्तु वाणीषु महाकवीनाम यत्तत् प्रसिद्धा वयवातिरिक्तम विभाति लावण्यमिवांगनासु। कि जैसे अंगना के शरीर से जो सुंदरता प्रतीत होती है, वैसे तो सामान्य अंग है, शरीर के हाथ पैर वो तो सभी के होते हैं, लेकिन जो एक सौंदर्य का जो बोध होता है संपूर्ण शरीर से, वह उस शरीर से भिन्न महसूस होता है। वैसे ही यह जो व्यंग्य अर्थ होता है, यह व्यंग्य अर्थ जो महाकवियों की वाणी में विद्यमान होता है, यह व्यंग्य अर्थ उस वाच्य अर्थ से अलग ही प्रतीत होता है, अलग ही अनुभूत होता है। और व्यंग्य अर्थ जो होता है वह अनुभवजन्य होता है, अनुभूत, जिसको अनुभूत किया जाए, जिसको महसूस किया जाए। और वह महसूस कैसे किया जा सकता है, उसके लिए सबसे सुंदर उदाहरण उन्होंने अंगना का दिया है। स्त्री के सौंदर्य के वर्णन को लेकर के इसको उदाहरण के रूप में प्रस्तुत किए हैं कि जैसे स्त्री के अंगों से एक अनिर्वचनीय सौंदर्य प्रदर्शित होता है, दिखलाई पड़ता है, वैसे ही महाकवियों की वाणी से जो व्यंग्य अर्थ निकालता है वह भी उसी प्रकार का अनिर्वचनीय होता है। व्यंजना के भेद के संदर्भ में आचार्य विश्वनाथ ने साहित्य दर्पण के द्वितीय परिच्छेद में व्यंजना वृत्ति का वर्णन किया है। उन्होंने व्यंजना के प्रमुखतः दो भेद किए हैं, शाब्दी मूला व्यंजना और आर्थी मूला व्यंजना। पुनः शाब्दी मूला व्यंजना के दो भेद हैं, अभिधा मूला व्यंजना और लक्षणा मूला व्यंजना। अब अभिधा मूला व्यंजना किसे कहते हैं? तो अभिधा मूला व्यंजना के संदर्भ में आचार्य विश्वनाथ का मत है कि अनेकार्थस्य शब्दस्य संयोग्या संयोगादय नियंत्रिते एकत्रार्थस्य एकत्रार्थेन्न धीर हेतुर् व्यंजना सा विधा श्रिया।
इसका जो अर्थ है कि एकस्य शब्दस्य बहवः अर्था भवन्ति, अर्थात एक ही शब्द के बहुत से अर्थ होते हैं और संयोग आदि से एकस्मिन अर्थे अभिधया नियंत्रिते, और एक ही अर्थ में अभिधा के द्वारा जिसको नियंत्रित किया जाता है, या शब्दस्य अन्य अर्थ बोध कारणीभूता वृत्ति, या उस शब्द के द्वारा अन्य अर्थ के बोध का जो कारण रूप व्यापार होता है, जो शक्ति होती है, सा अभिधा मूला व्यंजना इत्युच्यते, वह अभिधा मूला व्यंजना कहलाता है। अर्थात अभिधा से भी व्यंजना की उत्पत्ति हो सकती है। इसलिए वह जो मुख्यार्थ है वह मुख्यार्थ अपने मुख्य अर्थ का बाध करके जो व्यंग्य अर्थ है, जो अन्य अर्थ है, उस अन्य अर्थ का बोध कराने वाला जो शब्द का मूल व्यापार है वह अभिधा मूला व्यंजना है। अभिधा मूला व्यंजना पुनः लक्षणा मूला व्यंजना की तरफ आते हैं। लक्षणा मूला व्यंजना किसे कहते हैं? तो कह रहे हैं लक्षणोपास्यते यस्य कृते तत्तु प्रयोजनम यया प्रत्यायते सा स्याद व्यंजना लक्षणाश्रया। अर्थात जिस प्रयोजन के लिए लक्षणा का आश्रय लिया जाता है वह प्रयोजन जिस वृत्ति से प्रतीत होता है वह व्यंजना लक्षणामूला होती है। जैसे अभिधा से, अभिधा वृत्ति से मुख्य अर्थ की प्रतीति होती है, लक्षणा से, लक्षणा मूला व्यंजना से लक्ष्य अर्थ की प्रतीति होती है, उसी प्रकार व्यंजना से व्यंग्य अर्थ की प्रतीति होती है। तो कह रहे हैं जिस प्रयोजन के लिए लक्षणा का आश्रय लिया जाए, जो लक्षणा मूला व्यंजना है, अर्थात लक्षणा के ऊपर जो आधारित व्यंजना है, जैसे गंगायाम घोषः, इसका आगे उदाहरण मिलेगा कि गंगायाम घोषः में लक्षणा क्या है कि गंगा के समीप, गंगा नदी के तट के समीप, तट रूप जो अर्थ है वो उसका लक्ष्य अर्थ था। लेकिन लक्षणा मूला व्यंजना गंगायाम घोषः में व्यंग्य अर्थ क्या है, व्यंजना क्या है? तो व्यंजना यही है कि जो शीतलता और पावनता, जो गंगा नदी के जल में जो शीतलता और पावनता है, पवित्रता है, वही शीतलता वही पवित्रता उस तट में भी है। तो जो शैत्य और पावनत्व, जो शीतलता और पावनता है, यही व्यंजना का प्रमुख है, यही लक्षणा मूला व्यंजना का मूल है। अभिधा का मूल तो गंगा के मुख्य अर्थ को बाध करना था, लक्षणा का उद्देश्य क्या था कि सामीप्य संबंध से तटरूप अर्थ को बोध कराना था, लेकिन लक्षणा मूला व्यंजना का उद्देश्य क्या है कि जो प्रयोजन है उस घर को बनाने का, उस तट पर बनाने का प्रयोजन क्या था, तो वह प्रयोजन है कि जो शीतलता, जो पवित्रता गंगा के जल में है, वही शीतलता, वही पवित्रता उस घर में भी, उस तट पे बना हुआ जो आभीर है, जो घोष है, उस घर में भी वह प्राप्त होगी। तो करें वह प्रयोजन, यह सैत्व पावनत्व रूपी प्रयोजन जिस वृत्ति से प्रतीत होता है वह व्यंजना लक्षणामूला होती है। उदाहरण के रूप में जिसको अभी बतलाया गया गंगायाम घोषः, इस उदाहरण में जो शैत्य पावनत्व आदि प्रयोजन है, उस गंगा के तट पे जो घर बनाया गया उसके पीछे का जो उद्देश्य है कि जो शीतलता और पावनता आदि प्रयोजन है, वह प्रयोजन व्यंजना वृत्ति से ही सिद्ध होती है। अब ये तो शाब्दी मूला व्यंजना के दो भेद हो गए। अब आर्थी व्यंजना, आर्थी व्यंजना किसे कहते हैं? तो कह रहे हैं आर्थी व्यंजना के अनेक भेद हैं, किंतु जो प्रमुख है कि वक्त, वक्ता बोधा, वक्ता बोधा, वाक्य, प्रकरण, देश, काल, काकु, अभंग, चेष्टा आदि के वैशिष्ट्य से जिस शब्द शक्ति के द्वारा अन्य अर्थ का बोध होता है उसे आर्थी व्यंजना कहते हैं। अब इसको थोड़ा समझना पड़ेगा कि शब्द शक्ति के द्वारा अन्य अर्थ, मुख्यार्थ नहीं, शब्द के द्वारा जो अन्य अर्थ है, जो अन्य अर्थ का बोध होता है उसे आर्थी व्यंजना कहते हैं। अब अन्य अर्थ से तात्पर्य है जो अन्य अर्थ की उत्पत्ति होती है, उपकृतम बहुतत्व, ये भी जो उदाहरण है उसके विषय में भी पूर्व में जो उदाहरण बतलाया गया कि तुमने मेरा बहुत उपकार किया है, तो यहाँ उपकार शब्द जो है वह अपने पुनः पूरे स्वरूप को बदल के अपकार अर्थ को ले लेता है। वैसे ही यहाँ कह रहे हैं कि जिस शब्द शक्ति के द्वारा और किन किन वैशिष्ट्य से, वक्ता के कहने के लहजे से, बोद्धा के लहजे से, वाक्य के आधार पे भी, प्रकरण के आधार पर भी, देश के आधार पे, काल के आधार पे, काकू अर्थात काकू कहते हैं वक्र उक्ति, टेढ़ी बात। जब आदमी कोई क्रोध में कोई टेढ़ी बात कहते हैं कि मिलो बाहर, मैं तो तुम्हारा कुछ नहीं करूँगा, इसका अर्थ जो व्यंग्य निकलता है कि तुम बाहर मिलो तो मैं तुम्हें बताऊंगा, तो ये जो अर्थ निकलता है अन्य अर्थ, यही व्यंग्य अर्थ है, यही व्यंजना है। इसके लिए एक सुंदर उदाहरण दिया गया है कि कोई स्त्री किसी गुप्त स्थान पर अपने प्रेमी से मिलना चाहती है, लेकिन वहाँ पर किसी व्यक्ति को पुष्पों का चयन करते हुए देखती है तो वह उसको सीधे सीधे तो कह के मना नहीं कर सकती कि यहाँ से चले जाओ। इसलिए वह कहती है कि आप आराम से यहाँ फूल तोड़ो, क्योंकि यहाँ पर अब वह कुत्ता दोबारा नहीं आएगा, वह श्वान दोबारा नहीं आएगा, क्योंकि उस श्वान को उस सिंह ने मार दिया है। उस सिंह ने उस श्वान की हत्या कर दी है, उसका वध कर दिया है, इसलिए तुम यहाँ आराम से, आनंद से भ्रमण करो। अब इसका जो व्यंग्य अर्थ था वो ये था कि जैसे उस सिंह ने उस श्वान को मार दिया है, वैसे ही तुम्हें भी वह आज मार देगा, इसलिए तुम यहाँ से चले जाओ। इसके लिए जो आपके पुस्तक में जो उदाहरण है, भ्रम धार्मिक विशब्द, इस उदाहरण का ही यह मूल अर्थ है कि वक्ता के बोध बोध से, वक्ता के वैशिष्ट्य से, वक्ता क्या कहना चाह रहा है, उसके वैशिष्ट्य से भी शब्द के से के द्वारा अन्य अर्थ का बोध कर लिया जाता है, उसे ही आर्थी व्यंजना कहते हैं। अब ये तो व्यंजनावृत्ति का पूरी व्याख्या हो गई, उसके दो भेद रहे, शाब्दी व्यंजना और आर्थी व्यंजना। शाब्दी व्यंजना के दो भेद, अभिधामूला व्यंजना, लक्षणामूला व्यंजना, और आर्थी व्यंजना के काकु, बोधा आदि के वैशिष्ट्य से अनेक भेद होते हैं। अब व्यंजनावृत्ति का महत्व क्या है? तो कह रहे हैं व्यंग्य अर्थ जो होता है वह वाच्य अर्थ से सर्वथा भिन्न होता है। जब आप कभी किसी पर व्यंग्य करते हैं तो जिस शब्द का आप प्रयोग करते हैं कि अरे कोई अगर निकृष्ट व्यक्ति है, कोई धूर्त व्यक्ति है, और आप उसके लिए जब कहेंगे कि आप तो बहुत ईमानदार हैं, तो वहाँ पे जो ईमानदार यह वाच्य अर्थ है, जो मुख्य शब्द है, वाच्य शब्द जो अर्थ है, ईमानदार शब्द, यह अपने व्यंग्य अर्थ में चला जाएगा कि तुम तो बहुत बड़े धूर्त हो। तो व्यंग्य अर्थ वाच्य अर्थ से सर्वथा भिन्न होता है। उसी के लिए ध्वन्यालोक में इसका उदाहरण प्राप्त होता है, जो कि बतलाया गया कि भ्रम धार्मिक विशब्द सह सुनको अद्य मारितस्तेन गोदा नदी कच्छ कुंजवासिना दत्त सिंहेन, कि जो बताया गया कि हे धार्मिक, तुम भ्रम रहित होके बिना किसी बाधा के तुम घूमो, क्योंकि उस सिंह के द्वारा उस सुनक को आज ही मार दिया गया है, इसलिए तुम घूमो, तुम्हारा कुछ नहीं होगा। इस वाच्य अर्थ का जो व्यंग्य अर्थ है वो ये है कि जैसे वह सुनक, वह कुत्ता मारा गया, वैसे ही तुम भी मारे जाओगे, यह उसका व्यंग्य अर्थ है। तो व्यंजना का यही महत्व है कि वह वाच्य अर्थ से जो आप कहना चाहते हैं उससे एकदम भिन्न अर्थ उसका होता है।
अब आते हैं तात्पर्यावृत्ति, जिसके विषय में अन्य आचार्यों ने तो तीन ही वृत्तियां माना, अभिधा, लक्षणा और व्यंजना, किंतु मम्मट का धनिक और आचार्य विश्वनाथ ने तात्पर्यावृत्ति को माना है। तो प्रायः अधिकांश आचार्यों ने तीन ही वृत्तियां स्वीकार किया है, किंतु कुछ विद्वान तात्पर्यावृत्ति को भी मानते हैं। प्रसिद्ध मीमांसक कुमारिल भट्ट और उनके अनुयायी पार्थसारथी मिश्र अभिहितान्वयवाद को मानने हैं, मानने वाले हैं। इसके विपरीत प्रभाकर गुरु और उनके अनुयायी शालिकनाथ मिश्र और आदि अन्विता विधान को मानने वाले हैं। अब अन्विता विधानवाद क्या है? तो कुमारिल भट्ट के जो शिष्य थे प्रभाकर गुरु, उनका नाम ही था प्रभाकर और गुरु उनकी उपाधि थी, और यह गुरु उपाधि उनके प्रभाकर के जो गुरु थे कुमारिल भट्ट ने ही दिया था। तो प्रभाकर गुरु और उनके अनुयायी शालिकनाथ मिश्र आदि अन्विता विधानवाद को मानने वाले हैं। अब अन्विता विधान विधानवाद कहते किसको हैं? तो इनके अनुसार पहले से अन्वित पदार्थों का ही अभिधा से बोध होता है। इस मत में पदार्थों का अन्वय पूर्व से ही सिद्ध होने के कारण तात्पर्य शक्ति की आवश्यकता नहीं होती है। प्रभाकर गुरु आदि जो विद्वान रहे, इन्होंने तात्पर्यावृत्ति को नहीं माना, उनका कहना था, इसलिए उसके संदर्भ में इन्होंने अन्विता विधानवाद की अपने सिद्धांत को प्रस्तुत किया कि पहले से कोई पदार्थ वक्ता के तात्पर्य के से कोई पदार्थों का अन्वय नहीं होता है, बल्कि पदार्थों का अन्वय पूर्व से ही, पहले से ही सिद्ध होने के कारण तात्पर्य शक्ति की आवश्यकता नहीं होती है। पहले से ही उनके अर्थ सिद्ध होते हैं, इसलिए किसी तात्पर्य की आवश्यकता नहीं होती है। इसलिए इनका प्रभाकर गुरु आदि का जो आ, मत है वह अन्विता विधानवाद का मत है। इसके विपरीत अभिहितान्वयवादी जो आचार्य हैं, प्रसिद्ध मीमांसक कुमारिल भट्ट और उनके अनुयायी पार्थसारथी मिश्र आदि जो आचार्य हैं, वे अभिहितान्वयवाद को मानने वाले हैं। इनके मत में, अभिहितान्वयवादियों के मत में, पहले पदों के द्वारा पदार्थ अभिहित अर्थात अभिधा शक्ति द्वारा बोधित होते हैं। पद से पदार्थ का अर्थात शब्द से उसके अर्थ बोधित होते हैं, अर्थात अभिधा शक्ति द्वारा बोधित होते हैं। पदार्थ अभिहित, तो कैसे पदार्थ? पहले पदों के द्वारा पदार्थ अभिहित अर्थात अभिधा शक्ति के द्वारा बोधित होते हैं।
बाद में वक्ता के तात्पर्य के अनुसार उनका परस्पर अन्वय या संबंध होता है। अर्थात वो जो शब्द होते हैं उनमें परस्पर संबंध नहीं होता है, वह वक्ता के तात्पर्य के अनुसार, वक्ता जो कहना चाहता है, जो बतलाना चाहता है, उसके अनुसार उनका परस्पर अन्वय या संबंध होता है, जिससे वाक्यार्थ की प्रतीति होती है। इस मत में पदार्थों का परस्पर संबंध पदों से नहीं, अर्थात अभिहितान्वयवादियों का जो मत है कि पदार्थों का जो परस्पर संबंध होता है, जो शब्दों का परस्पर संबंध होता है, वह पदों का परस्पर संबंध आपस के पदों से नहीं होता है, अपितु वक्ता के तात्पर्य के अनुसार होता है। इसलिए उसे तात्पर्यार्थ कहते हैं और उसकी बोधक शक्ति को तात्पर्याख्या शक्ति कहते हैं। अर्थात अभिहितान्वयवाद के अनुसार पदों का परस्पर संबंध, पदार्थों का परस्पर संबंध पदों से नहीं अपितु वक्ता के तात्पर्य के अनुसार होते हैं, इसलिए उसे तात्पर्यार्थ कहा जाता है और उस तात्पर्य अर्थ की बोधक शक्ति को तात्पर्याख्या शक्ति कहते हैं। ऊपर के मतों में आचार्य विश्वनाथ का जो मत है, आचार्य विश्वनाथ कुमारिल भट्ट का जो मत है अभिहितान्वयवाद, उसको वो स्वीकार करते हैं। उनका भी यही विचार है कि पदार्थों के परस्पर संबंध से नहीं अपितु वक्ता जो कहना चाहता है, वक्ता के वैशिष्ट्य से पदार्थों का परस्पर संबंध, वक्ता के तात्पर्य के अनुसार पदार्थों का परस्पर संबंध होता है, न कि पूर्व से ही अभिहित पदार्थों का संबंध, पूर्व से ही सिद्ध पदार्थों का संबंध नहीं होता है, वक्ता के तात्पर्य के अनुसार पदार्थों का संबंध होता है। यह अभिहितान्वयवाद का मत है और आचार्य विश्वनाथ ने अपने साहित्य दर्पण ग्रंथ में इसी मत को स्वीकार किया है। धन्यवाद।